बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का studywithswati YouTube channel पर। दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपीटीटी के बारे में। यूपीटीटी के बारे में क्या कुछ न्यूज़ आई है देख लेते हैं। यूपीटीटी का जो पेपर लीक हुआ था, जो निरस्त हुआ था, वह परीक्षा दोबारा होगी, आप सभी को पता है। मैंने भी बता रखा है कि नोटिफिकेशन आपका जारी कर दिया गया था, 23 जनवरी 2022 की डेट बताई गई थी। तो इसके संदर्भ में यहाँ पर क्या कुछ प्रशासन ने जारी की है चीज़ें। टीटी परीक्षा 23 को तैयारियां शुरू, परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने DIOS को भेजा पत्र। तो इसके संबंध में यूपीटीटी की अगर हम बात करें तो लेटर जारी कर दिया गया है, यहाँ पर देख पा रहे हैं। न्यूज़ में आगे दिया है, प्रश्न पत्र लीक होने से निरस्त शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीटी अब 23 जनवरी को होगी। इस दौरान DIOS ने जिले में बनने वाले 19 परीक्षा केंद्रों की सूची परीक्षा नियामक प्राधिकारी को भेजा है। जो आपके सेंटर हैं वो पुराने नहीं रहेंगे, सेंटर जो है वो चेंज होगा, इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें, ठीक है। तो इसके संबंध में जो है वह, अ, नियामक प्राधिकारी को भेज दी गई है सूची। इसके अलावा परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने DIOS को पत्र भेजकर नवंबर माह में निरस्त हुई परीक्षा का ब्यौरा तलब किया। दो पालियों में होने वाली परीक्षा पुराने केंद्रों पर ही कराई जाएगी। इसमें कुल 16,581 अभ्यर्थी जो हैं वह शामिल होंगे। जिले में 19 केंद्रों पर होने वाली शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए प्राथमिक स्तर में 10,273 के सॉरी यहाँ पर अभ्यर्थी दिया है पंजीकृत थे, जबकि पूर्व माध्यमिक स्तर यानी जो सिक्स टू एट का पेपर है उसके लिए, अ, 6,308 अभ्यर्थी पंजीकृत रहे। बीते 28 नवंबर को प्रस्तावित परीक्षा ऐन वक्त पर पेपर लीक होने की जानकारी होने पर निरस्त कर दी गई थी। तो ये सारी जानकारी जो है आपको यहाँ पर विजिबल है, आप पढ़ पा रहे हैं चीज़ें, ठीक है। ये मोटा-मोटा अगर हम बात करें तो आपकी जो परीक्षा निरस्त हुई थी वह परी-, परीक्षा जो है वह 23 जनवरी को कंडक्ट कराई जाने वाली है और जो आपके केंद्र पुराने वाले हैं वो बदल जाएंगे, नए केंद्र सूची जारी जल्द ही की जाएगी। तो आप इस पूरी न्यूज़ को पढ़ सकते हैं यहाँ से। और आगे भी एक न्यूज़ है, यूपीटीटी में ग्रामीण शिक्ष क्षेत्रों में बने केंद्र होंगे निरस्त, यानी जो ग्रामीण क्षेत्र में जो सेंटर बने हैं वो निरस्त हो जाएंगे, ठीक है। उनके लिए भी अलग से जो है सूची जारी की जाएगी। तो यही सारी चीज़ें इस न्यूज़ में दी हुई हैं। तो दोस्तों ये थी यूपीटीटी के बारे में न्यूज़। और यहाँ पर अगर हम बात करें यूपीटीटी के बारे में सब्जेक्ट वाइज चीज़ें, तो मैंने सभी कुछ प्रोवाइड करा रखा। अभी हम हिंदी की तैयारी करवा रहे हैं जिसमें हम कवि और कृतियों को लेकर के बात कर रहे हैं। लगभग 4 पार्ट आपका कंप्लीट हो चुका है और 2 से 3 पार्ट और बचा है। उसमें हम सभी जो भी आपके एग्जाम में कवि और कृतियाँ पूछी गई हैं या आ सकती हैं उन सभी को इंक्लूड किया। साथ ही बाल विकास, पर्यावरण अध्ययन, इंग्लिश, संस्कृत, गणित, इन सभी के पेपर भी जो लीक हुए थे उनको मैंने करा दिया है। अलग से भी मैंने प्रैक्टिस सेट और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डाल रखे हैं, तो वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, यानी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, keep watching and share to other.